आज मैं इस नई लोकसभा के गठन के बाद महामहिम राष्टपती महोदे द्वारा दिये गए अभिवाशन पर धन्यवाद और कृतक्यता गापित करने के लिए खड़ा हुआ हूँ महामहिम राष्टपती ने अपने अभिवाशन में जो जो बाते कहीं हैं मैं प्रयास करूँगा कि क्रम वार उसका बिंदु वार कुछ बिंदुओं के बारे में अपना और पार्टी का पक्ष रखने का प्रयास करूँ वाष्टपती महोद्या ने प्रथम तीन बिंदुओं में इस बात का उलेख किया कि एक नई सरकार और नई लोगसभा का गठन हुआ है और ये इसलिए अधिक महत्रकून है क्योंकि ये भारत के अमरत काल की पहली लोगसभा है भारत की नई संसदी ने के बार की या पहली लोगसभा है और उन्होंने अपने बिंदु क्रमांग तीन में ये कहा कि ये चुनाव नीती, नियत, निष्ठा और निर्णे पर विश्वास का चुनाव था यहां मैं इस पश करना चाहूंगा कि नीती, नियत और निष्ठा हर हमारी पार्टी और हमारी सरकार ने वो उधारण प्रसुत किये हैं कि अपनी स्थापना 1951 से लेके आज तक इन 73 वर्षों में हमने न अपनी कोई नीती बदली है, न निष्ठा बदली है हमारा एक भी आइडियोलोजिकल मुद्दा ऐसा नहीं है इन 73 वर्षों में जिसमें हमने अपना स्टैंड चेंज किया हो और दूसरी तरफ हमारे जो भी पक्षी दल है, उनका एक भी ऐसा आइडियोलोजिकल मुद्दा नहीं है जिस पे उन्होंने इस्टैंड चेंज नक चिया हो इसलिए इसलिए वेति जोनें स्टैंड के स्टैंड ए स्टैंड चीड नेंसमेंटित है होनें स्टैंड का दूसाओ आप truption आप the members I will be constrained to name the members who are present here Sagarika Ghosh is this have you come to this house Sagarika Ghosh for this purpose nothing will go on record nothing socket you are getting you are virtually becoming a nuisance to yourself you are virtually becoming a nuisance to yourself and mr. Derek Aubrey you are becoming a director you are becoming a director the house will meet at 12 noon today